तीन ऐसे बिल हैं जो कृषि से जुड़े हुए हैं और इसी को लेकर तकरीबन 1 लाख किसान दिल्ली की ओर निकल पड़े हैं। किसानों का कहना है कि ये जो तीन बिल सरकार लेकर आई है वो कहीं से भी ठीक नहीं है और इससे किसानों का बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। लेकिन सरकार कहती है कि ये तो किसानों के हित की बात है, क्योंकि मोदी सरकार यानी कि बीजेपी सरकार सिर्फ और सिर्फ किसानों के हित में फैसले लेती है, किसानों के अगेंस्ट नहीं लेती है। तो अगर सरकार ये कह रही है कि ये बिल सही है तो फिर क्यों किसान नाराज है? लेकिन अगर किसान कह रहे हैं कि इस बिल में खामी है तो आखिर सरकार ने ऐसा फैसला क्यों लिया है, यह भी एक बड़ा सवाल है। मोदी सरकार कहती है कि जो बिल लेकर आए हैं वो तो किसानों के लिए वरदान है, लेकिन किसान कहते हैं ये तो जी का जंजाल है। खैर, सबसे पहले आपको हम बताते हैं कि वो तीन बिल कौन से हैं जिसे लेकर घमासान मचा है। और घमासान आज नहीं, जब ये बिल लोकसभा में पारित हुआ था उस वक्त भी मचा था। केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने इन्हीं बिल को लेकर अपनी नाराजगी जताई थी और इस्तीफा भी सौंपा था। पहला है कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020। दूसरा है कृषक सशक्तिकरण और संरक्षण कीमत आश्वासन कृषि सेवा पर करार विधेयक 2020 और तीसरा है आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020। किसान संगठन लगातार रोड पर निकल रहे हैं, आवाज बुलंद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये तीनों के तीनों बिल जो हैं वो किसानों के कब्र को खोदने का काम करने वाली है। लेकिन मोदी सरकार लगातार ये कह रही है घबराइए मत, हम आपके साथ हैं। चलिए, तो कई सारे ऐसे प्रदेश हैं जहां से किसान दिल्ली कूच कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सरकार को हमारी बात सुननी पड़ेगी। वो राज्य कौन कौन से हैं, सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं। पहला राज्य है पंजाब, दूसरा है हरियाणा, तीसरा है उत्तर प्रदेश और चौथा है मध्य प्रदेश। तो ये चार राज्य ऐसे हैं जहां से किसान दिल्ली के लिए बढ़ चुके हैं, रास्ते में हैं और साथ ही साथ दिल्ली में एंट्री ना हो इसे सुनिश्चित करने के लिए दिल्ली के बॉर्डर को सील किया गया है। वहां पर पुलिस जो है मौजूद है, तैनात है, किसानों को घुसने से रोकने की पूरी कोशिश में लगी है। खैर, अब आपको बताते हैं इन तीनों बिलों के बारे में कि आखिर सरकार का पक्ष क्या है और किसानों की समस्या कहां है। शुरुआत करते हैं पहले बिल से। पहला बिल है कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020। इसमें किसानों की समस्या है कि एमएसपी का सिस्टम खत्म हो जाएगा और अगर किसान मंडियों के बाहर उपज बेचेंगे तो मंडियां खत्म हो जाएगी। ई नाम जैसे सरकारी पोर्टल का क्या होगा, ये भी किसान पूछ रहे हैं। तो सरकार का पक्ष है कि एमएसपी पहले की तरह जारी रहेगी, मंडियां कहीं भी खत्म नहीं होंगी और नई व्यवस्था से किसानों को मंडी के साथ साथ दूसरे जगहों पर भी फसल को बेचने का विकल्प मिलेगा। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि मंडियों में ई नाम ट्रेडिंग जारी रहेगी।
तो पहले बिल की बात करें तो इसमें एमएसपी की चिंता किसानों को सता रही है, तो सरकार कह रही है चिंता मत करिए, एमएसपी में कोई घोटालाबाजी नहीं होगा, कोई उलटफेर नहीं होने वाला है। लेकिन दूसरे बिल में क्या कुछ है जिससे किसान परेशान है और सरकार उन्हें समझाने की कोशिश किस तरह से कर रही है। दूसरा बिल है कृषि सशक्तिकरण एवं संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक 2020। इसमें किसानों की समस्या है कि कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट करने से किसानों का पक्ष कमजोर होगा, वो कीमत नहीं तय कर पाएंगे और छोटे किसान कैसे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करेंगे, ये भी एक सवाल है। इसके अलावा विवाद की स्थिति में बड़ी कंपनियों को फायदा होगा, ये किसानों का डर है। वहीं सरकार कहती है कि कॉन्ट्रैक्ट करना है या फिर नहीं, इसमें किसान को पूरी आज़ादी दी जाएगी, वो अपनी इच्छा से दाम तय कर सकेंगे और फसल बेच सकेंगे। इसके अलावा कहा गया है कि विवाद की स्थिति में कोर्ट कचहरी जाने की जरूरत नहीं होगी, स्थानीय स्तर पर ही विवाद को निपटाया जाएगा। लेकिन तीसरे बिल पर भी काफी ज्यादा सवाल है। तीनों के तीनों बिल ऐसे हैं जिस पर किसान फ्रंट फुट पर है और दूसरी तरफ अगर बात करें सरकार की तो वो भी मूड में नहीं है इन तीनों बिल को वापस लेने में। खैर, तीसरे बिल में किसानों की समस्या क्या है और साथ ही साथ सरकार का पक्ष क्या है, आपको हम ये बताते हैं। तीसरा बिल है आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020। इसमें किसानों की समस्या है कि बड़ी कंपनियां आवश्यक वस्तुओं का स्टोरेज करेंगी और इससे कालाबाजारी बढ़ेगी। तो सरकार कहती है कि किसानों की फसल खराब होने की आशंका दूर हो जाएगी और एक सीमा से ज्यादा कीमत बढ़ने पर सरकार के पास उस पर काबू करने की शक्तियां रहेंगी। साथ ही साथ इंस्पेक्टर राज भी खत्म होगा और भ्रष्टाचार भी। तो हमने आपको बताया कि तीनों बिल में किसानों को समस्या क्या है, कहां किसानों को डर है, तो वही तीनों बिल में सरकार का क्या कुछ पक्ष है। लेकिन अभी तक की जो स्थिति दिख रही है उसमें ऐसा नहीं लग रहा है कि सरकार इन तीनों बिल को वापस लेने के मूड में है, क्योंकि बहुत ही तेजी के साथ इस बिल को पास कराया गया और अब इसका जो कानून है वो भी बन चुका है। खैर, इन सब के बीच सवाल ये कि क्या सरकार और किसानों की बातचीत से रास्ता निकलेगा? सर, किसान जो हैं वो लगातार दिल्ली की ओर बढ़ रहे हैं, कहीं पानीपत में डेरा डाला है किसानों ने, अंबाला में भी किसान डटे हुए हैं, तो उधर बहादुरगढ़ का जो एरिया है उस साइड से भी किसान आने की फिराक में हैं। लेकिन दिल्ली में जो एंट्री उनकी होने वाली है उसे रोकने के लिए भी इंतजामात पूरी तरह से किए जा चुके हैं। खैर, आने वाले दिनों में ये प्रदर्शन कितना उग्र होगा ये भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि किसान जो भी निकले हैं उनमें ये देखा गया है कि उन्होंने अपनी पूरी व्यवस्थाएं कर रखी है। जो उनके साथ ट्रैक्टर चल रहे हैं उसमें महीने दो महीने नहीं, तकरीबन 6-6 महीने का सामान उनके पास है। यानी कि किसान हैं इस बार आर पार के मूड में, लेकिन सरकार का फैसला क्या होगा ये भी एक बड़ा सवाल है।